डन। अब देखिए हमारा जो मटेरियल वेरिएंस चल रहा है ना, तो मटेरियल वेरिएंस के अंदर अभी तक हमने जितने भी सवाल किए हैं वो सवाल में हमारे क्वांटिटी एक ही होता था। जैसे कि हम क्या कर रहे थे कि कुछ भी प्रोडक्ट बना रहे थे तो एक क्वांटिटी लग रहा था और एक ही का प्राइस था, तो बहुत इजीली कंपेयर कर पा रहे थे। जैसे सर क्या, अब कोई भी प्रोडक्ट है एक ही क्वांटिटी लग रहा है। जैसे कि मैं बात करूं, अगर सपोज करो आटा, रोटी, रोटी में सिर्फ आटा लग रहा है, वैसे ऑयल भी है इसके अंदर, लेकिन आटे को लगा के हमने तैयार कर लिया और कोई मटेरियल नहीं डाला हमने, रॉ मटेरियल, मैं रॉ मटेरियल की बात कर रहा हूँ, सिर्फ आटा डाला और उससे आपने गीला किया और रोटी तैयार। अब क्या करते हैं हम, सिंपल सी बात है, अब हम सिर्फ रोटी के बाद हम दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। मैं एकदम घर का बेसिक एग्जाम्पल ले रहा हूं ताकि समझ में आए। सब्जी की बात कर लेते हैं। आप कोई भी वेजिटेबल ले लो तो उसके अंदर रॉ मटेरियल सिर्फ एक नहीं डलता, एक से ज़्यादा डलेगा। जैसे आपका वेजिटेबल तो होगा, साथ के साथ ऑयल भी होगा, साथ के साथ मसाले भी होंगे, तो ये तीन, तो यानी जब एक से ज़्यादा प्रोडक्ट को मिला के एक प्रोडक्ट तैयार किया जाता है ना, तो वहाँ पे प्राइस का सेंसिटिवली निकालना मुश्किल हो जाता है। तो जब ये दिक्कत आई, तो दिक्कत आने के बाद फिर हमारा इन दोनों आपका स्टैंडर्ड का जन्म हुआ, मटेरियल मिक्स वेरिएंस और material yield variance. Material mix variance, mix sir material mix का मतलब क्या होता है, मतलब कि एक तरीके से सारे तीन से चार प्रोडक्ट होंगे उसके अकॉर्डिंग बनाया गया। तो बड़ी बेसिक सी बात है सर, ये वाला सवाल तो शायद हमने लास्ट क्लास में किया था, इसे हटा देते हैं, थोड़ा नीट एंड क्लीन हो जाए। तो हमारा फॉर्मूला हम बाद में लिखेंगे, पहले तो हम बेसिक बेसिक चीज़ें कर लें, हमें ये पता होना चाहिए कि ये दोनों कब निकालेंगे। मैं यहाँ पे एग्जाम्पल भी लेके दे देता हूँ। सर अगर मैंने बोला कि एक यूनिट बन रहा है और एक यूनिट बनने का मतलब है कि वन के जी, टेन के जी लगेगा स्टैंडर्ड और फाइव के जी लगेगा आपका एक्चुअल। अगर मैंने ये बातें कही हैं, इनके प्राइस भी और कुछ भी नहीं कह रहा, तो इसका मतलब सर आप सिर्फ एक, दो और तीन ही वेरिएंसेस निकाल सकते हो, ये दोनों तो निकलेगा ही नहीं। अगर हाँ आपको मैंने दिया ए प्रोडक्ट के लगेंगे दस के जी और बी प्रोडक्ट के लगेंगे बीस के जी और एक्चुअल में लगा हमारा पाँच के जी और एक्चुअल में लगा हमारा सात के जी। अब यहाँ पे हमारे दो प्रोडक्ट को मिला के एक यूनिट तैयार हो रहा है, तो जब ऐसा सिचुएशन आए तब हम एक, दो, तीन तो निकालेंगे ही, साथ के साथ दो और निकालने पड़ सकते हैं या पड़ेंगे, निकालने बोला जाएगा तो पड़ेगा।
तो पहले आपको क्लियर होना चाहिए कि हम ये मिक्स वेरिएंस और यील्ड वेरिएंस क्यों निकालेंगे जब हमारे प्रोडक्ट ज़्यादा हो जाएगा। तो हम पहले बेसिक बेसिक सा सवाल कर लेते हैं, फिर बड़ा आसान है ये, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। आपके हालांकि किताब में करने के बड़े सारे मेथड दे रखे हैं, लेकिन हम उसको फॉलो ना करते हुए हम सिंपल सा फॉर्मूला बनाएंगे और उसे फॉर्मूले के हिसाब से हम कर लेंगे। ऐसी कोई बात नहीं है कि हम अलग से ही लेके चलेंगे, ठीक है ना। फॉर्मूला हम अपने हिसाब से, किताब में अलग अलग फॉर्मूले हैं इसके, लेकिन हम अपने फॉर्मूले के हिसाब से कर लेंगे। तो सबसे पहले तो मैं सबसे पहले मैं ये तीन जो हमने सीखा है उसको निकालना सीख लेते हैं। एक सवाल आपके सामने मैंने लिख अभी इंसर्ट किया है। कौन सा सवाल सर? ये सवाल है। इस सवाल नहीं, ये सवाल नहीं, ये सवाल आपके सामने। अब देखिए इसके अंदर मैंने कहा था वही है। यहाँ पे देखिए कितने हैं, मटेरियल ए बी सी। कहता है कि standard mix product one unit, कोई भी एक यूनिट अगर आप बनाना चाहते हैं तो उसमें A material, B material, C material लगेगा। दूसरा कहता है हमने बनाए लेकिन 10 यूनिट। तो हम पहले एक बार चार्ट और टेबल जो भी कह लो हम बना लेते हैं एक बार फटाफट से, वो जो प्रिपेयर करते हैं एक। यहाँ पे एक पॉइंट एक्स्ट्रा आ जाएगा और बड़ा बेसिक सा सिंपल है। इसको करने के बाद हमारा बेसिक चीज़ें ख़त्म हो जाता है, फिर रह जाता है सिर्फ क्वेश्चन करना। तो ये हमारा एक्चुअल है, ये हमारा स्टैंडर्ड है। अरे मैंने उल्टा लिख दिया। फॉर्मेट हम सिमेट्रिक रखेंगे। ये हमारा स्टैंडर्ड और ये एक्चुअल, और यहाँ पे ये यूनिट की डिटेल हम देते हैं सारी। तो सर यहाँ पे रखेंगे हम क्वांटिटी, रेट साथ के साथ। अब हमारा आ जाएगा यहाँ पे अमाउंट या टोटल कह लेते हैं, टोटल। यहाँ पे क्वांटिटी, रेट और टोटल, टोटल। ठीक है सर। चलिए सर, अब हमें ये एक यूनिट का दे रखा है। अब आपसे पूछ रहा हूं सवाल, हमें बनाने 10 यूनिट है, तो अगर एक यूनिट में 60 किलो लगेगा तो 10 यूनिट बनाएंगे तो मटेरियल ए कितना लगेगा? जवाब दीजिए आप। अगर हम 10 यूनिट बनाएंगे तो मटेरियल ए कितना लगेगा? जवाब दीजिएगा फटाफट से।
बिना डिले किए हुए जवाब देंगे आप। जवाब आ गया साक्षी का, सर ये भी कोई पूछने वाली बात है क्या? दस यूनिट लगाओगे तो आपके 600 लगेंगे, क्योंकि 60, तो सर बी का कितना लगेगा सर? सर ये भी हम बता सकते हैं, ये है ए का, सर बी का भी हम बता सकते हैं, बी का लगेगा 950। सर ऐसे हम सी का भी बता सकते हैं बड़े आसानी से, सर सी का लगेगा हमारा 870। और रेट में कोई बदलाव नहीं होगा, ये पंद्रह रुपये रेट है और इसका बीस रुपये रेट है और इसका पच्चीस रुपये रेट है। अब टोटल करके बताइए आप, टोटल करके बताइए, इसका तो टोटल सब दे रखा है तो ज़रूरत नहीं है, आप इसका टोटल करके बताइए, टोटल करके बताइए। और जब कभी ऐसा डेटा मिलता है ना तो बड़ा आसान हो जाता है हमारा सवाल। टोटल करके बताइए आप फटाफट। यानी मैं ही कर लेता हूँ, नब्बे, अठारह हज़ार, इसको टोटल करिए सी को, मैं मोबाइल में कैलकुलेट कर लेता हूँ, नहीं फटाफट बताइए टोटल करके, मेरे पास कैलकुलेटर है नहीं, पता नहीं मोबाइल फ़ोन में भी क्या हो गया है। दीपक ने बताया सर पचास हज़ार, ओ माय गॉड, क्या दीपक इसका टोटल पचास हज़ार? मैं इसके इंटू की बात कर रहा हूँ, टोटल तो चलिए यहाँ पे आपने शायद बता दिया कि पचास हज़ार होगा। ओके, इसका टोटल क्या होगा? मुझे इसका टोटल बताइए, आठ सौ सत्तर इंटू में पच्चीस, नौ सोलह पच्चीस, हाँ नौ के बाद सोलह और पच्चीस, इसका टोटल सोलह होगा, ये सोलह तो होगा नहीं, अब पता नहीं कैसे बता रहे हैं आप।
ओके मैंने गलती ले ली है, मैं एक्चुअल को ले लिया मैंने 600, 800 और 1000। बच्चे सही कह रहे हैं, 25,000 और सर ये है 16,000। ठीक है, अगले की बात कर लेते हैं। सर क्वांटिटी लगा हमारा 640, क्वांटिटी लगा 950, क्वांटिटी लगा हमारा 870, सर रेट लगा 17.5, सर रेट लगा 18 रुपये, सर रेट लगा 27.5, सर टोटल आ गया 11,200, सर 17। तो एग्जामिनर ने तो आपका मौज कर दिया, यहाँ पे सब दे दिया। तो सर ये आ गया 52,225। यूनिट की बात करें 2460 और यहाँ पे बात करें तो ये आ गया हमारा 2400। सबसे पहला पॉइंट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, पहला पॉइंट मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस। तो सर क्या होगा, स्टैंडर्ड कॉस्ट माइनस में actual cost, actual cost that is क्या आ जाएगा, स्टैंडर्ड कॉस्ट है हमारा 50,000 और एक्चुअल हुआ 52,000, जो कि हमारा निकल जाता है 2225 रुपये। ये निकल गया हमारा एडवर्स। ठीक है सर, इसने कहा है कि आपको सारे के सारे वेरिएंसेस निकालने हैं, तो जो आता है हमें पहले हम वो निकाल लेते हैं एक बार, उसके बाद जो नए वाले दो जुड़े हैं उसको हम एक बार देख लेंगे अभी। सर दूसरा, दूसरा आएगा हमारा material price variance. Sir material price variance में हमारे तीनों के प्राइस निकालने पड़ेंगे। फॉर्मूला कहता है हमारा स्टैंडर्ड प्राइस माइनस में एक्चुअल प्राइस इनटू में एक्चुअल क्वांटिटी। सर अब ए के लिए निकालना होगा और बी के लिए और सी के लिए, तीनों के लिए। ए के लिए देखा जाए तो हमारा कितना एक्चुअल प्राइस और स्टैंडर्ड प्राइस, तो 15 माइनस में 17.5 और मल्टीप्लाई बाय 640। थोड़ा कैलकुलेटर मुझे कैलकुलेट करके बताइएगा, मैं डेटा बस तैयार कर रहा हूँ। 20 माइनस 18 और इनटू में 950, और सी का अगर हम निकालें तो सी का 25 माइनस में 27.5 और इनटू में ये 870 है, 870। चलिए बता दीजिए तीनों का प्राइस वेरिएंस। ए का है 1600 एडवर्स, 1600 एडवर्स, और सर किसका बताया गया? दीपक ने बताया है। अब दीपक 1900 किसका बताया है ये नहीं पता, सेकंड का ही होगा 1900। फेवरेबल और एडवर्स, ये फेवरेबल ही होगा। और अगला आ गया हमारा 2175, ये एडवर्स होगा, एडवर्स। तो देखा जाए इसका नेट इफेक्ट अगर आप लेते हो क्या पड़ता है, एक फेवरेबल दो एडवर्स, तो हमारा नेट में एडवर्स आ जाएगा, वो हम बाद में देख लेंगे। आ जाते हैं हम मटेरियल यूसेज वेरिएंस। फॉर्मूला क्या कहता है सर? फॉर्मूला कहता है स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस में एक्चुअल क्वांटिटी, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं हम स्टैंडर्ड प्राइस से। चलिए सर अब निकालेंगे हम ए के लिए, हम निकालेंगे बी के लिए, हम निकालेंगे सी के लिए। स्टैंडर्ड क्वांटिटी 600 है, एक्चुअल क्वांटिटी 640 है, स्टैंडर्ड प्राइस 15 है। बी के लिए स्टैंडर्ड क्वांटिटी 800 है, एक्चुअल 950 हो गया सर। मल्टीप्लाई किससे करें सर? स्टैंडर्ड है 20 सर, यहाँ पे 1000 है, एक्चुअल हुआ 870, मल्टीप्लाई बाय पच्चीस। एक एक करके तीनों का जवाब दे दीजिए सर। ए का है छः सौ रुपये, ए का छः सौ रुपये एडवर्स, छः सौ रुपये एडवर्स, तो जवाब आ गया छः सौ एडवर्स। बी का थ्री के एडवर्स, तीन हज़ार एडवर्स। सी का हमारा फेवरेबल आएगा, बताइए सी का, सी का बताइए फटाफट। फेवरेबल बत्तीस सौ पचास, बत्तीस सौ पचास फेवरेबल। सर ये कहानी तो हमें पहले से पता था और ये हमने सीख रखा था। अब देखिए यहाँ पे क्या दिक्कत आई और हम किस प्रॉब्लम के डिस्कशन करेंगे। हुआ यूँ बोला गया कि भाई साहब आपने यहाँ पे 2460 यूनिट लगाए, कोई बात नहीं, लगने 2400 थे, आपने 2460 यूनिट लगा दिए, लेकिन दूसरी गलती आपने जो करी जिसके वजह से हमारा प्राइस में वेरिएंस या फिर कॉस्ट में वेरिएंस आ गया, वो था सर आपको ये प्रपोर्शनेट के हिसाब से ही लगाना था। मैंने डिसाइड किया था कि मान लेते हैं कि एक किलो वेजिटेबल में मैं 100 ग्राम ऑयल डालूंगा, तो आपको वही प्रपोर्शनेट रखना चाहिए था। आपने क्या करा, एक किलो वेजिटेबल में या तो आपने नाइन हन-, आ, या तो आपने 90 ग्राम डाल दिया या फिर आपने हो सकता है 200 ग्राम डाल दिया। तो आपकी गलती दो है, एक तो प्राइस वगैरह में आपने तो सारा चेंज हो ही गया, हमारे हिसाब से ये तो नहीं हुआ था, ठीक है। दूसरी गलती जो हमने रूल बनाया था कि भैया इस रेशो में सारा सामान डलना चाहिए, उस रेशो में आपने सामान भी नहीं डाला। तो यहाँ पे जब उस रेशो में सामान नहीं डाला तो हम इसको भी वेरिएंस में कवर करेंगे, और जब इसको हम किसी वेरिएंस में कवर करेंगे तो सर वो वेरिएंस होता है मटेरियल मिक्स वेरिएंस। तो मटेरियल मिक्स वेरिएंस की अगर मैं बात करूं तो कब बनाया जाता है sir material mix variance? Material mix variance तब आता है जो मैंने प्रपोर्शनेट बताया है आपको करने के लिए, आपने उस प्रपोर्शनेट के हिसाब से भी क्वांटिटी, क्वांटिटी ज़्यादा लगा दी, आपके 10,000 यूनिट लगने थे, आपने 15,000 यूनिट लगा दिए टोटल, लेकिन रेशो तो वही रखते कम से कम, आपने रेशो भी गड़बड़ कर दिया, तो कहीं ना कहीं इसके वजह से भी हमारा कॉस्ट क्या हुआ होगा, इम्पैक्ट हो गया होगा। तो सर यहाँ पे जो फॉर्मूला निकल के आता है, फॉर्मूले से पहले मैं यहाँ पे फॉर्मूला तो बाद में लिख लेंगे, पहले मैं करके दिखाता हूँ। आप देखोगे यहाँ थोड़ा सा मैंने जगह छोड़ा हुआ है, तो यहाँ पे एक और कॉलम बन जाएगा रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी, मैं पूरा लिख देता हूँ रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी, ठीक है ना। तो सर हमें एक कॉलम और बनाना पड़ेगा, हमें एक्चुअल का जो तुमने अपनी मनमर्जी से लगा दिया ना, हम इसको वेरीफाई करने वाले हैं सर। किससे वेरीफाई करने वाले हैं कि एक्चुअल में लगना कितना चाहिए था। हम इससे वेरीफाई करेंगे कि एक्चुअल में रूल के हिसाब से लगना कितना चाहिए था। तो हम, आप मुझे बताइए मुझे क्या करना चाहिए। देखिए आपने लगाया ये, थोड़ा सा इसको हटाते हैं, आपने लगाया ये यूनिट, इसी यूनिट को अगर हमें इसी प्रपोर्शनेट में रखना चाहिए था तो सर टोटल क्वांटिटी इसका रेशो निकाल लो। तो रेशो क्या है हमारा 6, 8 और 10।
हमें टोटल क्वांटिटी को इस रेशो में बांट देना चाहिए था। और सर इसको बांट के क्या फ़ायदा, इसको 2400 को अगर आप इसमें बांटते हो तो वो तो 2400 ही निकल के आएगा, इसमें कोई दिक्कत थोड़ी ना है। दिक्कत समस्या ये है कि इसको बांटना है इस रेशो में, स्टैंडर्ड के रेशो में इसको बांटना है। सर सर जब स्टैंडर्ड के रेशो में इसको बांटेंगे तो इसको बांटने के लिए जो हम नया एक बनाएंगे उसे बोलेंगे रिवाइज्ड, यानी सर स्टैंडर्ड ये होना चाहिए था, लेकिन आपने क्वांटिटी ज़्यादा लगाया, क्वांटिटी जब आपने ज़्यादा लगा दिया तो हम ये चेक करेंगे यही क्वांटिटी इसी प्रपोर्शनेट में होता स्टैंडर्ड में तो कितना होता, तो उसे बोल देंगे रिवाइज क्वांटिटी। तो सर फटाफट से हमें क्या करना होगा, हमें यहाँ पे करना होगा कि हमें 2460 को 2460 को ए में बांटना होगा, बी में बांटना होगा और सी में बांटना होगा। रेशियो हमारा सिक्स एट टेन, तो आठ चौबीस, तो इसको करेंगे हम आठ बटे चौबीस, एक को करेंगे हम सॉरी सिक्स बाई चौबीस पहले, सिक्स बाई ट्वेंटी फोर, फिर एट बाई ट्वेंटी फोर, फिर आपका लास्ट वन आ जाएगा टेन बाई ट्वेंटी फोर, फिर लास्ट वन आ जाएगा टेन बाई ट्वेंटी फोर। तो आप सीधा सीधा मुझे इसको इस रेशो में बांट के दिखाइए, इस रेशो में बांट के दिखाइए इसको, तो पहले का क्या आएगा ताकि मैं रिवाइज निकाल पाऊँ, पहले का क्या आएगा ताकि मैं रिवाइज निकाल पाऊँ, जल्दी जल्दी करके दिखाइए ताकि मैं रिवाइज निकाल के बांट पाऊँ, जल्दी जल्दी। ए का 615, यानी सर आपने लगाया 640 लेकिन स्टैंडर्ड के हिसाब से 615 लगना चाहिए। सर बी का, बी का, ए का दीपक ने भी जवाब दे दिया 615, बी का, बी का 819.99, तो हम 820 ले लेते हैं इसको, 820 ले लेते हैं। सी का, सर सी का 1025, यानी सर आपको आपकी क्वांटिटी ज़्यादा लगाई कोई बात नहीं, लेकिन आपको इस रेशो में बनाना चाहिए था जिसका टोटल भी 2460 ही होगा, तो आपने ये फॉलो नहीं किया। अब हमें निकालना पड़ेगा हमारा मटेरियल मिक्स वेरिएंस। तो अगला फॉर्मूला है हमारा मटेरियल मिक्स वेरिएंस।
mix variance. Sir material mix variance क्या कहता है? कहता है सर रिवाइज आर लगा रहा हूं, स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस में आपका माइनस में एक्चुअल क्वांटिटी, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम सर, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम स्टैंडर्ड क्वांटिटी से, स्टैंडर्ड सॉरी स्टैंडर्ड प्राइस से, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम स्टैंडर्ड प्राइस से, क्योंकि हम जब भी हम बात करते हैं तो क्वांटिटी को हम प्राइस से मल्टीप्लाई करते हैं। तो आप देखिए हमारा स्टैंडर्ड के हिसाब से इतना होना चाहिए, एक्चुअल में आपने इतना किया है, तो इस गलती के वजह से कितने वेरिएंसेस आ गए डिफरेंस, ये बताएगा हमें ये फॉर्मूला। इस गलती की वजह से कितने डिफरेंस आ गए ये बताएगा हमें ये फॉर्मूला। तो फटाफट से ये फॉर्मूला लगाएंगे हम, और फॉर्मूला लगाने का मतलब है कि हम हर एक किसी का निकाल के दिखा देंगे, तो हम सीधा सीधा भी कर सकते हैं और एक एक का भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ फिलहाल हम एक एक का निकालता जाएंगे ताकि डिटेल में पता चले। बच्चे कह सकते हैं सर टोटल का भी कर सकते हो, पर प्राइस नहीं कर सकते ना, प्राइस अलग अलग है। तो सर यहाँ पे निकालते हैं हम ए के लिए, यहाँ पे निकालेंगे बी के लिए, यहाँ पे निकालेंगे सी के लिए। तो स्टैंडर्ड ए का कितना है सर 615, कलर चेंज कर लेते हैं 615, और माइनस कर दें, एक्चुअल कितना कर दिया सर 640, यानी इसमें गड़बड़ कर दिया आपने, आपने ज़्यादा ले लिया, रेशो को फॉलो नहीं किया, जिसके वजह से भी डिफरेंस आ रहा है। और आपका स्टैंडर्ड प्राइस क्या है सर, और पंद्रह रुपये के हिसाब से लेना था, वो तो डिफरेंस आया ही। तो पहले का बता दीजिए मुझे फटाफट, पहले का मुझे बता दीजिए कि क्या आएगा। दूसरे का भी निकाल लेते हैं, दूसरे का हमारा है 820, लेकिन सर आपने लगाया 950, यहाँ भी गड़बड़ कर दिया आपने, जिसकी वजह से हमें नुकसान झेलना पड़ रहा है। तो ये सभी चीज़ों को हम बोलेंगे भैया ठीक करो अपने ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, ताकि ऐसी दिक्कत ना हो। तीसरे में देखो, ये लो, तीसरे में क्या करा, लगना 1025 था और आपने लगा दिया 870, यानी कहानी वही हो गया ना, आपको गोल्ड बनाने के लिए दिया गया। अब गोल्ड बनाने के लिए आप प्योरिटी का ध्यान रखोगे, इतना गोल्ड होगा, इतना आपका उसके अंदर कॉपर होगा, इस हिसाब से बनाएंगे। आपने क्या करा, सारा कॉपर डाल दिया, गोल्ड थोड़ा डाला, तो बदल गया आपका क्वालिटी, क्वालिटी भी डाउन हो गई और आपने जो सोचा था वो भी नहीं कर पाए। ठीक है, बच्चों का जवाब आना चालू हो गया है इनटू में 25। तो पहले का जो आंसर है, पहले का जो आंसर आएगा, पहले का आंसर बता दिया है मुझे अड़तीस सौ पचहत्तर, अड़तीस सौ पचहत्तर है या 375 है, मुझे एक बार क्लियर कर दीजिए। अच्छा तीनों बता दिया 375, मुझे समझ में नहीं आया। ठीक है, 375 पहले का, 375, और ये एडवर्स ही आएगा क्योंकि सर हमसे तो तुम ज़्यादा ही लगा रहे हो, ये भी एडवर्स आएगा। कितना एडवर्स ये? छब्बीस सौ, छब्बीस सौ एडवर्स बच्चों ने निकाल लिया था। सर ये फेवरेबल आ जाएगा क्योंकि मैंने सोचा था ज़्यादा, तुमने कम लगा दिया, तो ये आ जाएगा हमारा अड़तीस सौ पचहत्तर, ये आ गया फेवरेबल। ठीक है, ये आ गया हमारा फेवरेबल। तो सर चलिए फॉर्मूले को लिख देते हैं। अब फॉर्मूला क्या कहता है, मैंने कहा था ये चार्ट एक जगह बनाना है, सारे फॉर्मूले हम एक जगह रखेंगे सो that हम रिवाइज कर पाएँ। तो ये क्या कहता है हमारा, ये कहता है revise, revise standard quantity minus में एक्चुअल क्वांटिटी, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे स्टैंडर्ड प्राइस से, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम स्टैंडर्ड प्राइस से। चलिए सर अब रह गया हमारा यील्ड। यील्ड का मतलब होता है हमने कितना ज़्यादा निकाला। फिर दोबारा आ जाते हैं, पहले यहाँ तक बताइए कोई दिक्कत, जो हमने न्यू पॉइंट देखा है यहाँ तक कोई दिक्कत? इस साइड में हम कर लेंगे क्या सर, यील्ड वेरिएंसेस हम कर लेंगे, मटेरियल यील्ड वेरिएंसेस। यील्ड का मतलब होता है कि आपके एक्स्ट्रा कितने लग गए, यील्ड का मतलब होता है कि आपके एक्स्ट्रा कितने लग गए। आपके अलग-अलग जगह पे अलग-अलग फॉर्मूला लगाया जाता है, लेकिन आपको किताब में जो दे रखा है आपको उस करने के तरीके को चेक नहीं करना, एंड ऑफ द आप एडवर्स फेवरेबल ये सारी चीज़ें चेक कर लोगे। तो आप एक बार फटाफट लास्ट पॉइंट है देख लीजिए, हम यील्ड कैसे निकालेंगे सर। आपका है मटेरियल कौन सा था हमारा, लास्ट बनता है हमारा। चलिए पहले फॉर्मूला ही लिख दूं ताकि पता हो आपको। यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा हो जाएगा सर, क्या आ जाएगा आपका, आ जाएगा स्टैंडर्ड क्वांटिटी, स्टैंडर्ड, या मैं सिंपल लिख दूं standard quantity minus revise standard quantity into में स्टैंडर्ड प्राइस। यानी अब जो हम कंपैरिजन करेंगे सिर्फ स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड से, यानी यील्ड में देखेंगे कि अगर हम अपने हिसाब से चले होते, अगर इसने ये फॉलो किया होता, इतने ही क्वांटिटी रखता और इस हिसाब से बनाता तो कितने का फ़र्क आ जाता। मतलब तुमने सारी बातें ठीक करी है और हम मान के चल रहे तुमने ये गलती नहीं करी, तुमने यही हिसाब से प्रपोर्शनेटली बनाया है और फिर हमने ये बनाया है, तो इसमें कंपेयर करके एक बार देख लेते हैं कि क्या हुआ, यानी सही में क्या हुआ। तो अगला देखते हैं हम, अगला है हमारा material yield variances, material yield variances. ओहो, सर फॉर्मूला क्या कहता है, यही लिख देते हैं, स्टैंडर्ड क्वांटिटी माइनस में रिवाइज स्टैंडर्ड क्वांटिटी इनटू में स्टैंडर्ड प्राइस। सर तीनों का निकाल के दिखा देता हूँ मैं आपको। चलो जी तीनों का निकाल के दिखा देता हूँ, आप बताइएगा ए का, बी का और सी का। सर ए के लिए, ए के लिए स्टैंडर्ड क्वांटिटी 600 माइनस में, माइनस में रिवाइज 615, सर यहाँ भी गड़बड़ कर दिया आपने, और इनटू में स्टैंडर्ड प्राइस 15 रुपये। फटाफट देखिए, एग्ज़ाम में फॉर्मूला शो करना है, डेफिनेटली आपको एग्ज़ाम में फॉर्मूला शो करके दिखाना पड़ेगा, अदरवाइज़ फिर दिक्कत हो जाएगा, करके दिखाना है आपको ये। अगर आपको विजुअल नहीं है तो मैं दिखा देता हूँ, अभी थोड़ा ऊपर कर देते हैं क्योंकि इसकी तो ज़रूरत है नहीं क्वेश्चन की। चलिए अब दिख जाएगा आपको, इसका जवाब दे दीजिएगा। इसके बाद अगला, अगला है सर 800 लगने चाहिए थे, लेकिन आप अगर लगाते तो आप अपनी गलती करते 820, यहाँ भी गलती कर देते आप, और स्टैंडर्ड प्राइस होता हमारा 20। चलिए सर अगले में क्या करते, आपको लगाना था 1000, लेकिन यहाँ पे आपने फिर ज़्यादा गलती कर दिया 1025, यानी हर तरफ से गलती करते जा रहे हो, और यहाँ पे लगेगा आपका 25 रुपये। तीनों का बता दीजिए वेरिएंसेस क्या आ रहे हैं, तीनों का वेरिएंसेस। दीपक का कहना है, अब थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो गया, आ, ए का 225 एडवर्स, 400 एडवर्स और 625 एडवर्स। यहाँ पे आ गया सर 225 एडवर्स, 400 एडवर्स और इसका 625 एडवर्स। तो आप देखेंगे कि आपने जो गलती करी है आप टोटल करके भी मैच कर सकते हैं। सर टोटल करके मैच कैसे करना है, देखो हमारा एक छोटा सा पॉइंट है, हमारा मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस, इससे निकलते हैं दो बातें। सर कौन से दो बातें निकलते हैं, या तो निकलेगा हमारा आपका मटेरियल प्राइस वेरिएंस और आपका निकलेगा आपका मटेरियल यूसेज वेरिएंस। यानी अगर हम इन दोनों को जोड़ दें तो हमारा रिजल्ट ये बनेगा। अब यहाँ पे दो बातें निकलेंगी, यहाँ पे दो बातें कौन से निकली सर, आपका निकल गया मटेरियल मिक्स वेरिएंस और एक निकल गया हमारा मटेरियल यील्ड वेरिएंस। अगर हम इन दोनों को प्लस कर दें तो हमारा रिजल्ट ये आएगा। तो इस तरीके से आप आंसर को भी चेक कर सकते हैं कि हम ठीक कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। तो इस हिसाब से हमारा ये वाला पार्ट ख़त्म हो जाता है। किसी को कोई दिक्कत है तो बता दीजिए, फटाफट से बताइए कोई दिक्कत इस सवाल में।
किसी को कोई दिक्कत? No doubt. तो सर।